हेलो बच्चों, कैसे हो सब लोग? एकदम बढ़िया हो। तो चलो अब हम बात करेंगे the formation of images by convex lens की। Convex lens है जो इमेज फॉर्म्ड होती है, आप चश्मे में Convex lens लगा हुआ हो तो कैसे हमारे माइंड में जाके इमेज, हमारी आंखों में इमेज बनती है और कैसे हम उसको देख पाते हैं, सारी बातें करने वाले हैं। तो वीडियो को आप फटाफट से देखिएगा। हम एक साथ सारे केसेस को नहीं बनाने वाले हैं, वन बाई वन अलग अलग वीडियोज में सारे केसेस बनाएंगे और आप वीडियो को प्लीज पार्ट वाइज ही देखिएगा, ऐसा नहीं कि कभी भी कोई सा पार्ट उठा के देख लिया। प्लेलिस्ट में जाना और सीधे आपको पार्ट मिलेंगे। तो सबसे पहले हम ये बताते हैं आपको हमको पढ़ने कितने केस हैं, ठीक है। अगर आपको Reflection की बात याद है मेरे बच्चों, जिसमें हमने बताया था सिक्स केसेस पढ़ाए थे। कब पढ़ाए थे? जब हमने आपको Reflection पढ़ाया था। किससे पढ़ाया था? Concave mirror से। किससे पढ़ाया था? Concave mirror से। लेकिन अब हम बात करने वाले हैं Convex lens की। देखो मैंने आपको बताया हुआ है, जो चीजें मिरर में कॉनकेव में होती थी वो यहाँ पर लेंस में कॉन्वेक्स में होंगी। जो चीजें मिरर में कॉन्वेक्स में होती थी वो चीजें यहाँ पर लेंस में कॉनकेव में होंगी। थोड़ा सा अपोजिट है, लेकिन एक चीज सेम है। कौन सी चीज सेम है? कॉनकेव कुछ भी हो फोकल लेंथ नेगेटिव, कॉन्वेक्स कुछ भी हो फोकल लेंथ पॉजिटिव। ध्यान रखिएगा। ओके, तो रूल नंबर वन रहेगा, सॉरी केस नंबर वन रहेगा जब ऑब्जेक्ट ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखा जाएगा। केस नंबर टू रहेगा जब ऑब्जेक्ट फोकस पर रख, रखा जाएगा। केस नंबर थ्री रहेगा जब ऑब्जेक्ट एफ और टू एफ के बीच में रखा जाएगा। केस नंबर फोर होगा जब ऑब्जेक्ट टू एफ पर रखा जाएगा। केस नंबर फाइव होगा जब ऑब्जेक्ट बियॉन्ड टू एफ रखा जाएगा। और केस नंबर सिक्स होगा जब ऑब्जेक्ट को कहाँ लेके जाएंगे हम, इन्फानाइट पे लेके जाएंगे। तो ये सिक्स केसेस हमको पढ़ने हैं। वन बाई वन हम क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट को लेंस से दूर करते जाएंगे। ऑब्जेक्ट को लेंस से क्या करते जाएंगे, दूर करते जाएंगे। और हम एक जादू देखेंगे और वो जादू होगा जैसे जैसे ऑब्जेक्ट लेंस से दूर होता जाएगा वैसे वैसे इमेज लेंस के पास आती जाएगी। ध्यान दीजिएगा क्या बोला मैंने, जैसे जैसे ऑब्जेक्ट को हम लेंस से दूर करते जाएंगे वैसे वैसे इमेज लेंस के पास आती जाएगी। उल्टा सोचो, जैसे जैसे ऑब्जेक्ट को लेंस के पास लेते जाएंगे इमेज लेंस से दूर जाती जाएगी। ये चीज आप नोटिस करना। ओके, तो सबसे पहले पहला वाला हम केस पढ़ेंगे। पहला वाला केस क्या रहेगा जरा बोल के बताओ। When object is placed between optical centre and focus. Okay, diagram बनाने के लिए आप लोगों को याद होना चाहिए स्टूडेंट कि हमने आपको डायग्राम बनाना बताया। सबसे पहले आप एक लाइन ड्रॉ करेंगे स्ट्रेट स्केल की हेल्प से। अगर आप कॉपी पे बना रहे हो डायग्राम तो ट्वेल्व सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ कर लेना। सिक्स सेंटीमीटर पर एक लाइन ड्रॉ करना। ओके, जैसे बता रहा हूं वैसे ही करना, अदरवाइज आप लोग गलत बना दोगे, इसलिए आप लोग ध्यान रखना कोई गड़बड़ी ना हो। तो जैसे हम स्टेप बता रहे हैं वैसे ही स्टेप आप लोग फॉलो करना। थ्री सेंटीमीटर पर एफ लिख देना, यहाँ पर टू एफ हो जाएगा। दूसरा फोकस नाइन सेंटीमीटर पर रहेगा एंड then to F रहेगा ट्वेल्व सेंटीमीटर। हो सकता है यहाँ पर किसी बुक में एफ वन एफ टू लिखा हो, यहाँ पर F two to F two लिखा हो, ठीक है। तो कभी टेंशन में मत आ जाना कि सर आपने तो F, F one F two लिखा ही नहीं है। हम सिंपल बात कर रहे हैं, हम एफ वन एफ टू का कोई चक्कर डाल ही नहीं रहे हैं। लेकिन अगर किसी बुक में ऐसा देखने को मिले तो आप लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। लिख दोगे तब भी ठीक है, नहीं भी लिखोगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है। चलो बताओ फटाफट से, लेंस तो सबसे पहले हमें बनाना ही है। सबसे पहले लेंस बनाना है। लेंस को आप हो सके तो कंपास से बनाइए। ओके, तो सबसे पहले हमको क्या करना है, ऑब्जेक्ट प्लेस करना है between optical centre and focus. थोड़ा सा स्ट्रेट होना चाहिए, ऑब्जेक्ट टेढ़ा मेढ़ा नहीं होना चाहिए। स्केल से सारी चीजें आप लोगों को बनानी है, इस बात को ध्यान रखना। ओके, स्केल यूज करना प्रॉपर डायग्राम बनाने के लिए। तो रूल केस नंबर वन क्या है, when object is placed between optical centre and focus. Mirror में क्या था, when object is placed between pole and focus. बस यहाँ पर पोल की जगह पर क्या रहेगा, ऑप्टिकल सेंटर पर होगा। चलो चलो फटाफट से बताओ हमको फर्स्ट लाइट रे, चलो बोल के बताओ। हमने आपको बोला था कि हम आपसे पूछेंगे फर्स्ट लाइट रे, तो आपको रिप्लाई क्या करना है, sir parallel to principal axis. First light ray हम कैसे लेते हैं, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। तो फर्स्ट लाइट रे हमने पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस देखिए आपके लिए ले ली है, और डायरेक्शन बनाना जरूरी है। और यही चीज ऐसी होती है जो स्टूडेंट एग्जाम में बनाते टाइम भूल जाते हैं और उनके मार्क्स डिडक्ट हो जाते हैं। फिर वो सोचते रहते हैं सर हम तो सारा करके आए थे और मार्क्स पता नहीं कहाँ चले जाते हैं हमारे। तो फर्स्ट लाइट रे parallel to principal axis, rule number one को बताओ जरा। अगर कोई लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है, then reflection के बाद, not reflection, refraction के बाद कहाँ से पास होगी वो, सर फोकस से पास होगी, तो फोकस से पास कर देते हैं। ओके, सेकंड लाइट रे क्या होती है, सेकंड लाइट रे होती है सर हम फोकस से पास होने वाली लेते हैं, तो सेकंड लाइट रे फोकस तो अब इसके पीछे है, तो सेकंड लाइट रे हम ऑप्टिकल सेंटर से लेते हैं। कौन सी, ऑप्टिकल सेंटर। तो ये है ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है। तो ये हमने सेकंड लाइट रे ले ली। अब मुझे एक बात बताओ, इमेज कब बनती है, क्या आप लोगों को याद है? हमने एक सिंपल सा स्टेटमेंट आपको याद कराया हुआ है। क्या याद कराया था, व्हेन रिफ्लेक्टेड। अब रिफ्लेक्टेड के साथ साथ यहां पर हम लिखेंगे रिफ्रैक्टेड। When reflected or refracted light rays either meet each other और appear to meet each other after, after या तो Reflection या फिर Refraction. ओके, Reflection के बारे में बोल रहे हो तो Reflection को बोल देना। When reflected light rays either meet each other or appear to meet each other after reflection from the mirror, then image is formed. अगर reflected light rays actual में मिल रही हैं तो इमेज रियल बनेगी। अगर reflected light rays actual में नहीं मिल रही हैं, appear to meet each other हो रही हैं, तब लाइट, अ, इमेज वर्चुअल बनेगी। Reflection की बात करोगे तब कैसे बोलोगे? When refracted light rays either meet each other or appear to meet each other after refraction from the lens. अगर लाइट रेज एक्चुअल में मिल रही हैं तो इमेज रियल बनेगी, एक्चुअल में नहीं मिल रही हैं, आ, appear to meet each other हो रही हैं, तब इमेज वर्चुअल होगी। तो यहाँ पर ये लाइट रे देख के बताओ, ये है रिफ्लेक्टेड लाइट रे, ये कन्वर्ज हो रही है या डाइवर्ज हो रही है? तो इस केस में ये लाइटें डाइवर्ज हो रही हैं। आप इनको कितना भी आगे बढ़ाते जाना, ये कभी भी आपस में मिलने वाली नहीं है। और जब लाइटें कभी भी नहीं मिलती तो हम क्या करते हैं, उनको बैकवर्ड डायरेक्शन में डॉटेड लाइन में बढ़ाते हैं। यहाँ पर एक आई बना दीजिए बढ़िया सी, देखो, और कुछ बढ़िया बने या ना बने, हमारी आई बहुत बढ़िया बनती है, एकदम डिजाइनदार बनाते हैं हम आप लोगों के लिए, एकदम बढ़िया वाली। ठीक है, तो इस आई को क्या लगेगा कि ये लाइटें कहाँ से आ रही हैं, देखो एकदम स्ट्रेट बनाइएगा स्केल से, बिल्कुल भी टेढ़ी मेढ़ी मत करना। हमारी अगर लाइटें टेढ़ी हो रही है तो हमारे पीछे मत भागना, लेकिन हम बता रहे हैं आपको, आपको स्केल से बनानी है एकदम स्ट्रेट, और डॉटेड लाइन में बनानी है, डार्क लाइन में नहीं बनानी, ये बात भी ध्यान रखते हैं। ये लाइटें कहाँ पर मिलती हुई दिखाई दे रही हैं, इस पॉइंट पर मिलती हुई दिखाई दे रही हैं। ठीक है, मिल रही नहीं है, they are not actually meet each other, they are just appear to meet each other. तो इस पॉइंट की, टॉप पॉइंट की इमेज कहाँ बनेगी, यहाँ पर। पूरे ऑब्जेक्ट की इमेज कहाँ दिखाई देगी, यहाँ पर। बात समझ में आ गई कि सर अगर ऑब्जेक्ट ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में रखा होगा तो इमेज कैसी बनी है, चलो बताओ फटाफट से इसके बारे में चार पॉइंट। कैसे बोलते थे इमेज कैसी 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 है। तो सबसे पहले इमेज वर्चुअल है सर, ठीक है, and then image is erect, virtual है, इरेक्ट है। After erect image is magnified, okay, virtual भी है, इरेक्ट भी है, और लेकिन उसके साथ साथ मैग्नीफाइड भी है। पोजीशन की बात करेंगे तब हम यहाँ पर लिखने वाले हैं बिहाइंड The object. ये जो इमेज की पोजीशन है वो ऑब्जेक्ट के पीछे। अब आप जरा थोड़ा याद करो कि Concave mirror के बारे में भी हमने आपको पढ़ाया, तो वहां पर भी यही केस था कि when object is placed between pole and focus, तो इमेज वहां पर भी यही बनी थी, वर्चुअल बनी थी, इरेक्ट बनी थी और मैग्नीफाइड बनी थी और बिहाइंड द मिरर बनी थी। लेकिन वहां पर जो वर्चुअल इमेज बनती थी, ध्यान दो मेरी बात पे, कि जो वहां पर वर्चुअल इमेज बनती थी वो मिरर के राइट में बनती थी और जो रियल इमेजेस बनती थी वो मिरर के लेफ्ट में बनती थी। यहाँ पर उल्टा होगा, जो वर्चुअल इमेज है वो देख रहे हो आप, वो लेंस के लेफ्ट में है, जो रियल इमेजेस होंगी वो लेंस के राइट में बनेंगी। तो केस नंबर वन क्लियर हो गया, when object is placed between optical centre and focus then image is virtual, erect, magnified and behind the object. अब बात करते हैं केस नंबर टू की। नंबर टू की केस नंबर टू में आप लोगों को पता है कि ऑब्जेक्ट हमको कहाँ पर रखना है, फोकस पर रखना है। और आप लोगों को हमने एक बात याद कराई थी कि जब ऑब्जेक्ट फोकस पर होगा तो इमेज इनफाइनाइट पर होगी। चलो देखते हैं यहाँ पर भी कैसा बनेगा। सबसे पहले डायग्राम को बनाने का तरीका हम बार-बार बता रहे हैं आप लोगों को, जिससे आप लोगों को बातें याद हो जाएं, है ना। एक ट्वेल्व सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ करो, कितनी भी कर सकते हैं, लेकिन नोट पे बना रहे हो तो ट्वेल्व की ड्रॉ कर देना हमारे कहने से। और सिक्स सेंटीमीटर पर एक पॉइंट बनाना और वहां पर एक लाइन ड्रॉ कर देना। थ्री सेंटीमीटर पर एफ वन, जीरो पर टू एफ, राइट। नाइन सेंटीमीटर पर दूसरा फोकस रहेगा और ट्वेल्व सेंटीमीटर पर टू एफ रहेगा, ठीक है। यहाँ पर आप कंपास की हेल्प से Convex lens को बना दीजिएगा। Convex lens का दूसरा नाम क्या होता है, चलो बताओ फटाफट से। Convex lens का दूसरा नाम होता है कन्वर्जिंग लेंस। लेकिन मिरर में अगर यही बात होती, अगर मैं पूछता कॉन्वेक्स मिरर कैसा होता है, तो वो डाइवर्जिंग मिरर होता है। लेकिन Convex lens जो होता है वो कन्वर्जिंग होता है। लेंस में मिरर में कंफ्यूजन ना हो इसलिए कंपैरिजन करते हुए चलना कि मिरर में क्या होता था, लेंस में क्या होता है, ये कंपैरिजन दिमाग में करते हुए चलिए कि सर वहां पर तो ऐसा होता था, यहाँ पर ऐसा होता है, वहां पर ये होता था, यहाँ पर ऐसा होता है, तो फिर कंफ्यूजन नहीं होगा। लेकिन जैसे आप ऐसा नहीं करोगे, कंपैरिजन नहीं करोगे, तो जब पूरा चैप्टर हो जाएगा, Reflection भी और refraction भी, तब कंफ्यूजन होने लगेगा, अरे सर मिरर में क्या होता था, लेंस में क्या होता था, ये तो बड़ा कंफ्यूजिंग है, बड़ा ही दिक्कत हो रही है। तो इसलिए इस दिक्कत से आपको बचना है तो क्या करना है, कंपेरिजन करना है कि मिरर में क्या होता था, लेंस में क्या होता है। ओके, तो case number two, case number two में हमको ऑब्जेक्ट कहाँ रखना है सर? केस नंबर टू में हमको ऑब्जेक्ट फोकस पे रखना है। तो जरा मुझे एक बात बताओ कि सर इमेज को फॉर्म्ड करने के लिए मिनिमम कितनी लाइट रेज की रिक्वायरमेंट होती है? तो हमने बताया है आप लोगों को, आप सोच रहे होगे सर क्वेश्चन भी आप पूछते हो और आंसर भी आप बता देते तो ये कौन सी बात हुई। तो बच्चों अब आप लोग हमें कमेंट में आंसर बताया करिए। आप लोग कमेंट करते हो लेकिन कुछ स्टूडेंट कमेंट्स कर देते हैं, आंसर बता देते हैं, कुछ स्टूडेंट नहीं बताते। तो जो नहीं बताते उनके लिए तो हम खड़े हैं ना यहाँ पे, उन्हें हमें रिप्रेजेंट करना है, इसलिए हम उनकी तरफ से हम बताते हैं। लेकिन सब लोग आंसर जरूर बताया करो। चलो बताओ, for the formation of images how many light rays are required, minimum how many minimum light rays are required. तो आंसर क्या होना चाहिए, for the formation of images minimum two light rays are required. और इमेज हम पूरे ऑब्जेक्ट की नहीं बनाते, इमेज हम सिर्फ और सिर्फ ऑब्जेक्ट के टॉप पॉइंट की बनाते हैं। जहां पर टॉप पॉइंट की इमेज बनेगी वहीं पर पूरे ऑब्जेक्ट की इमेज बनेगी। तो चलो बताओ, फर्स्ट लाइट रे, बोलो आंसर क्या होना चाहिए, फर्स्ट लाइट रे। तो आपका आंसर होना चाहिए parallel to principal axis. First light ray हम कैसी लेते हैं, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस लेते हैं। और रूल नंबर वन क्या कहता है आप लोगों से कि if the light ray is parallel to principal axis then after refraction it pass through the focus. वो कहां से पास होगी, फोकस से पास होगी। ठीक है, तो ये लाइट रे एकदम स्ट्रेट आप फोकस से पास कर दोगे। हो सकता है हमारी लाइटें थोड़ी टेढ़ी हो रही हो, लेकिन आप लोग ऐसा मत करना, आप लोग बिल्कुल स्केल से एकदम स्ट्रेट पास करिएगा। ओके, और मैं ये लाइटें, हो सकता है हमारा फोकस थोड़ा सा आगे पीछे भी हो रहा हो, हमने एग्जैक्ट मेजरमेंट लेके नहीं बनाया है, लेकिन आपको बता रहे हैं, आप लोगों को ध्यान रखना है। Second light ray optical centre. Second light ray कैसे लेते हैं हम, ऑप्टिकल सेंटर से लेते हैं। भाई ऑप्टिकल सेंटर वाली लाइट की क्या खास बात होती है, तो वो जैसे जाती है वो वैसे ही निकल जाती है, उसमें आपको रिफ्लेक्शन देखने को नहीं मिलता है। तो मेरे प्यारे बच्चों आप लोग देख सकते हो कि सर ये लाइटें तो क्या हो रही हैं, पैरेलल हो रही हैं, पैरेलल लाइट रेज। ये लाइट रेज कैसी हो रही हैं, पैरेलल हो रही हैं। और पैरेलल हो रही हैं तो हम क्या मान के चलते हैं कि ये लाइटें कहीं ना कहीं मिलेंगी। कहाँ मिलेंगी, वैसे तो पैरेलल लाइटें कहीं नहीं मिलती, लेकिन फिर भी हमें मानना पड़ता है क्योंकि इमेज बनती है, इमेज बनती है तो कहाँ मिलेंगी ये लाइट रे, इन्फिनाइट पे जाकर मिलेंगी। कहाँ पर मिलेंगी, इन्फिनाइट पे जाकर मिलेंगी। तो सबसे पहले इमेज कैसी होगी सर, रियल होगी, इन्वर्टेड होगी। अब बाकी सारे केसेस में इमेज ऐसी बनने वाली है जैसे वहां पर Concave मिरर में हुआ था कि सर पहले वाले केस में इमेज वर्चुअल थी और इरेक्ट थी, राइट में थी मिरर के, ध्यान रखना यहाँ पर वर्चुअल इमेज लेफ्ट में बनी है। यहाँ फिर बाकी सारे केसेस में इमेज कैसी थी, real inverted, real inverted, real inverted. और फिर साइज के बारे में बहुत बड़ी, बड़ी, बराबर, छोटी, बहुत छोटी, याद आ गया, highly magnified, magnified, same size, diminished and highly diminished. यहाँ पर भी यही बात होने वाला है साइज के बारे में। इन्फिनाइट पर है तो फिर कैसी होगी, हाईली मैग्नीफाइड, और इमेज कहां पर होगी? एट इनफाइनाइट। ठीक है, तो वो केस नंबर टू में आप लोगों को ध्यान रखना है कि सर अगर हमने ऑब्जेक्ट फोकस पर रखा हुआ है तो इमेज कहां पर होगी? इनफाइनाइट पर होगी। कैसी होगी? इनफाइनाइट पर जो इमेज बनती है वो बहुत बड़ी होती है, हाईली मैग्नीफाइड होती है, रियल होगी, स्क्रीन पर ली जा सकती है। रियल इमेज वर्चुअल इमेज समझते हो ना कि सर जो इमेजेस स्क्रीन पर बनती हैं उनको हम रियल इमेज बोलते हैं, जो इमेज स्क्रीन पर नहीं बनती उनको हम वर्चुअल इमेज बोलते हैं। तो इस इमेज को आप स्क्रीन पर भी लेके जा सकते हो, लेकिन स्क्रीन कहाँ पर रखनी पड़ेगी आपको? इन्फानाइट पर। इन्फानाइट का मतलब पता नहीं कितनी दूर रखनी पड़ेगी, सन से दूर रखनी पड़ेगी, सन के पास रखनी पड़ेगी, कहाँ लेके जानी पड़ेगी। तो इस केस में हम इमेज को देख पाना थोड़ा मुश्किल होगा। क्यों? क्योंकि इमेज कहाँ पर बनेगी? एट इन्फानाइट बनेगी, रियल होगी, इन्वर्टेड होगी। तो ये हो गया case number two, when object is placed at focus. अब क्या करने वाले हैं हम, ऑब्जेक्ट को कहाँ रखेंगे? Between F and two F रखेंगे। नेक्स्ट केस पढ़ते हैं। वीडियो में हम बात करेंगे केस नंबर थर्ड की, when object is placed between F and two F. जब ऑब्जेक्ट को एफ और टू एफ के बीच में रखेंगे, डायग्राम कैसे बनाएंगे पता है ना, भूले तो नहीं हो सर। एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ट्वेल्व सेंटीमीटर की ड्रॉ कर सकते हैं, फ्री हो कितने के भी कर सकते हो, लेकिन मिड पॉइंट पर ट्वेल्व के लिए तो सिक्स पर एक लाइन ड्रॉ करना, थ्री पर एफ, जीरो पर टू एफ हो जाएगा, नाइन पर दूसरा फोकस रहेगा और ट्वेल्व पर दूसरा टू एफ रहेगा। मिरर सॉरी लेंस हम बना देंगे यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर ऑब्जेक्ट कहाँ रखना है? Between F and two F. चलो बताओ मुझे, फर्स्ट लाइट रे, इस पॉइंट को हम बोलते हैं ऑप्टिकल सेंटर। चलो बता दो जल्दी फटाफट से, फर्स्ट लाइट रे कौन सी होती है सर? फर्स्ट लाइट तो हमेशा पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। ये फर्स्ट लाइट रे को हमेशा कौन सी लेते हैं? पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस ही ली जाती है। ठीक है, और रूल क्या कहता है आपसे जरा बता दो मुझे। रूल कहता है कि अगर कोई लाइट रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल है तो आफ्टर रिफ्रैक्शन वो कहाँ से पास होने वाली है? वो फोकस से पास होने वाली है। तो इस लाइट रे को हम कहाँ से पास करेंगे? फोकस से पास करेंगे। आप लोग एकदम स्केल से स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे, थोड़ी सी भी लाइन टेढ़ी मेढ़ी नहीं होनी चाहिए, इस बात को ध्यान रखना है। अब लाइट नंबर टू मतलब रेज नंबर टू, दूसरी लाइट रे कौन सी लेते हैं सर? ऑप्टिकल सेंटर से लेंगे। अब यहाँ पर हम बिल्कुल फ्री हैं, तो दूसरी लाइट रे हम फोकस से भी ले सकते हैं और ऑप्टिकल सेंटर से भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन हम यहाँ पर दूसरी लाइटें लेंगे जो आपको आसानी से समझ में आ जाए बातें। दूसरी लाइटें हम लेंगे जो ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही हो। कहाँ से पास हो रही हो? ऑप्टिकल सेंटर से पास हो रही हो। चलो देखो, ऑप्टिकल सेंटर से पास कर देते हैं लाइट रे को एकदम बढ़िया तरीके से। स्ट्रेट होनी चाहिए, इस बात को ध्यान रखना आप लोग, सारी लाइटें स्केल से ही ड्रॉ करिएगा। तो ऑप्टिकल सेंटर वाली लाइटें कैसी होती है भाई? सीधी जाती है, तो ये लाइट रे कहीं हमको एक्चुअल मिलती हुई दिखाई दे रही हैं, ये लाइट रे हमको एक्चुअल में मिलती हुई दिखाई दे रही हैं, लेकिन कहाँ पर मिलती हुई दिखाई दे रही हैं? टू एफ के भी आगे, बियॉन्ड टू एफ। कहाँ पर मिल रही हैं? Beyond two F. तो इमेज इस पॉइंट की, इसके टॉप पॉइंट की यहाँ पर इमेज बन गई, तो पूरे ऑब्जेक्ट की इमेज कैसी बनेगी? यहाँ पर बनेगी भाई, ठीक है। पूरे ऑब्जेक्ट की इमेज कहाँ बनती हुई दिखाई देगी? यहाँ पर बनती हुई दिखाई देगी। तो जो मैं मुझे बता सकते हो कि आप लोग इमेज इज, इमेज कैसी, कैसी, कैसी और कैसी है? क्या बोला मैंने? इमेज कैसी, कैसी, कैसी और कैसी है? चलो बताओ फटाफट से। सर इमेज कैसी है? रियल है। क्यों रियल है? इमेज बनती कब है आप लोगों को याद है ना? व्हेन हमने एक लाइन लिखी थी आप लोगों की, व्हेन रिफ्लेक्टेड और refracted light rays either meet or appear to meet after reflection or refraction. Reflection के बाद या REFRACTION के बाद अगर लाइट रेज एक्चुअल में मिल रही हैं तो इमेज होती है रियल, और अगर लाइट रेज एक्चुअल में मीट नहीं कर रही हैं, they are just appear to meet each other, तब इमेज कैसी बनती है? तब इमेज बनती है वर्चुअल। तो बताइए क्या रिफ्लेक्टेड लाइट है? ये तो इंसिडेंट लाइट है, ध्यान रखना लाइट रे को बेंड कहाँ से करना है? इस बीच वाली लाइन से बेंड होते हुए दिखाई देना है। तो यहाँ से लाइट रे एक्चुअल में मिल रही है, refracted light rays are meeting each other, that's why the image is real. Real है और रियल के साथ साथ इन्वर्टेड भी है, आप लोग देख सकते हो। ऑब्जेक्ट सीधा है लेकिन इमेज कैसी बन रही है? उल्टी बन रही है। ओके, और कैसी है? मैग्नीफाइड है। मैग्नीफाइड का मतलब बड़ी है ऑब्जेक्ट से। मैग्नीफाइड के लिए एक वर्ड और हमने बताया था आप लोगों को, एनलार्ज्ड है। एनलार्ज का मतलब इमेज ऑब्जेक्ट से बड़ी है साइज में। और इमेज कहाँ पर है भाई इस बार? Image beyond two F, two F से भी पीछे है। देखो जैसे जैसे आप भाई एक नोट, एक चीज नोटिस करना, जैसे जैसे ऑब्जेक्ट को हम दूर करते जाएँगे इमेज इन्फानाइट से पास होती जाएगी। अभी पहले वाले केस में इमेज कहाँ पर थी? इन्फानाइट पर थी, याद है ना आप लोगों को? पहले वाले केस में इमेज कहाँ पर थी? इन्फानाइट। अब कहाँ पे आ गई? देखो इन्फानाइट से पास आ गई, बियॉन्ड टू एफ आ गई। नेक्स्ट केस में इमेज आ जाएगी टू एफ पर, पास आती जाएगी, उसके बाद 2f और f के बीच में आ जाएगी इमेज, उसके बाद इमेज आ जाएगी फोकस पर। जैसे जैसे ऑब्जेक्ट को आप दूर करते जाओगे इमेज क्या होती चलेगी, इन्फिनाइट से पास होती चलेगी। उल्टा सोचो, जैसे जैसे ऑब्जेक्ट पास होता चलेगा इमेज इन्फिनाइट फोकस से दूर होती चलेगी। ये चीज हम बताएंगे भी आपको, आगे भी समझाएंगे। यहाँ पर समझ में आ रहा है तो ठीक है, नहीं भी आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। जब हम सारे केसेस को एक साथ स्टडी करेंगे, कंपैरिजन करेंगे, तब हम आपको बताएंगे कि यहाँ पर ये बातें कैसे होंगी। तो ये हो गया rule number, sorry case number third, कि जब ऑब्जेक्ट एफ और 2f के बीच में रखा हुआ है तो इमेज कैसी बनी है सर, इमेज रियल है, इमेज इन्वर्टेड है, इमेज मैग्नीफाइड है, और इमेज कहाँ पर है, बियॉन्ड 2f है। ये केसेस हमको याद भी करने हैं और याद कराने की जिम्मेदारी भी हमारी है, सब कुछ हम ही करें।